जैसे कि मैं आप कमित दिपक बोल रहा हूं और मैं आज आपको MIK TV में कैसे आप डाटा शेविंग ऑफ्शन को कर सकते हैं और डाटा बचा सकते हैं यदि आप YouTube देखते हैं यदि फिर कोई मुवी देखते हैं तो आप कैसे कम से कम डाटा यूजस में देख सकते हैं और आपका डाटा ज्यादा लॉस भी नहीं होगा तो उसको कैसे आपको सेटिंग में करना है उसके के बारे मैं पूरा आपको डिटरस में लेके आया हूँ तो सबसे पहले आपको मुवाइल से हाट सबसे पहले में इस तरह के इंटरफेस आ जाया गया तो इंटरफेस सबसे पहले आपका सामने आएगा कि कि data shaver is off, तो हम मेरे इसमें देख सकते हैं कि data shaver off है, तो इसको मैं कैसे on करूँगा, उसे के बारे मैं आपको बताऊंगा, तो सबसे पहले आप इसमें नीचे आएंगे, जैसे नीचे प्रेस करेंगे तो इसमें आपका details आएगा, और dismiss का option आएगा, यदि आप dismiss कर देते हैं तो इसमें आपको option नहीं आएगा, फिर आपको settings में करना पड़ेगा, और यदि आपको इसमें details में क्लिक करते हैं, तो details में क्लिक करते हैं जैसे, तो जैसे details में क्लिक करेंगे, तो इसमें आपका दो option आएगा, एक option आएगा data shaving on करने के लिए, तो इसमें आप देख सकते ह आपकी data shaver data shaver adjust to your video quality is saved to data your आपका जो वाच टाइम होगे जो वीडियो आप देखते हैं तो इसे आपका data काफी बच जाएगा तो इसमें आपका data बचेगा तो इसमें आपका data इतना खताम हो चुका है और इसमें आपको data बता देगा notification में तो इसको आप जिससे on करते हैं तो स ऐसे आप इसको अरजिस्ट कर सकते हैं तो मैं इसको on कर दे तो मैं on कर दिया हूँ और इसको मैंने जैसे ही करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यह लिखा हुआ है your will be notification your every 100 MB data that you are used तो आप जब 100 MB यूज़ डाटा कर लेंगे तो आपको alert आ जाएगा कि आपने 100 MB डाटा यूज़ कर लिया यदि आप 500 MB करते हैं तो 50 MB में भी शेम यही condition बताता है कि कैसे आप कर सकते हैं और फिर 1 GB के बाद तो मैं 1 GB में sit कर देता हूँ और एक GB को shape करने के बाद मैं इसको back कर दूँगा और जैसे back करेंगे तो आप देख सकते हैं कि स्क्रीन में आपका बताने लगा है data sharing is on हो गया मेरे इसमें और यदि मैं कोई भी वीडियो देखता हूँ YouTube बगएरा कुछ भी Netflix बगएरा देखता हूँ तो आप इसमें बचा देखने के सभी मित्रों का मेरा बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्क्राइब